नमस्कार, स्वागत आप सभी का। आपके साथ मैं हूँ पुनीत मिश्रा। सत्ता का महासंग्राम आप देख रहे हैं। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान अभी भले ही ना हुआ हो, लेकिन देश में गारंटियों की सियासत खूब चमक रही है। BJP और Congress दोनों ही जनता से संवाद कर रही हैं और साथ ही वायदे किए जा रहे हैं, और ये भी गारंटियों के साथ गारंटियों का जिक्र हो रहा है। प्रधानमंत्री मोदी अपनी सभाओं में विपक्ष को निशाने पर ले रहे हैं और उनकी नाकामियों को गिना रहे हैं, लेकिन लगे हाथ जनता को गारंटी भी दी जा रही है। दूसरी तरफ Congress की तरफ से Rahul Gandhi मैदान में हैं और वो भी गारंटी दे रहे हैं और उनके फोकस पर युवा हैं।
मोदी की गारंटी की है, जिसने गरीब को लूटा है उसको लौटाना ही पड़ेगा।
30 लाख सरकारी नौकरियाँ हम दे देंगे।
तो गारंटी बनाम गारंटी, यानी कि तेलंगाना में विधानसभा चुनाव जो हुआ इसमें Congress की गारंटी ने काम कर दिखाया, तो Madhya Pradesh और Chhattisgarh में यह नाकाम भी रही। उधर प्रधानमंत्री की गारंटी पर जनता ने विधानसभा चुनाव में खूब भरोसा जताया। राजस्थान, Madhya Pradesh और Chhattisgarh जैसे राज्यों में जनता ने मोदी की गारंटी पर मुहर भी लगाई। अब जबकि लोकसभा के चुनाव होने हैं तो एक बार फिर से गारंटियों का जिक्र चल निकला है।
मैंने पश्चिम बंगाल की बहनों, पश्चिम बंगाल के गरीब, पश्चिम बंगाल के युवाओं को गारंटी दी है और मोदी की गारंटी की है, जिसने गरीब को लूटा है उसको लौटाना ही पड़ेगा।
जिसने लूटा है उसे लौटाना ही पड़ेगा। BJP की तरह Congress भी लोकसभा चुनाव के लिए गारंटी का दावा कर रही है। हालाँकि विधानसभा चुनाव में भी Congress ने गारंटी का वादा किया, लेकिन जनता ने इसको नकार दिया। एक बार फिर से Rahul Gandhi गारंटी की बात कह रहे हैं।
कि 90% को 30 लाख सरकारी नौकरियाँ हम दे देंगे। दूसरा ऐतिहासिक काम, हम मनरेगा प्रोग्राम लाए थे, रोजगार का अधिकार, लाखों लोगों को फायदा हुआ, अधिकार दिया हमने। वैसे ही हम हिंदुस्तान के युवाओं को, सब युवाओं को अप्रेंटिसशिप का अधिकार देने जा रहे हैं।
चलिए आपको सबसे पहले PM Modi और Rahul Gandhi की गारंटियां क्या-क्या हैं वो आपको बता देते हैं। जनता को जानना बेहद जरूरी है क्योंकि वोटिंग की बारी अब आपकी आ गई है। हर व्यक्ति को मकान, ये गारंटी दी गई है। हर व्यक्ति को रोजगार, ये भी गारंटी दी गई है। इसके अलावा बहनों को लखपति बनाने की भी गारंटी प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से दी गई है। भ्रष्टाचार मुक्त भारत की बात भी कही गई है और किसानों की आय बढ़ाने की बात भी BJP की तरफ से गारंटी के तौर पर कही जा रही है जनता के सामने। उधर Congress की तरफ से क्या गारंटियां दी जा रही है? 30 लाख नौकरी की गारंटी, सबसे बड़ी गारंटी, और युवाओं को पक्की नौकरी देने की यह गारंटी है। इसके अलावा यह गारंटी भी दी जा रही है कि पेपर लीक होने की जो समस्या है इससे मुक्ति आपको दिला दी जाएगी। सामाजिक सुरक्षा की बात भी अब कही जा रही है। इस गारंटी के तहत स्टार्टअप के लिए फंडिंग की बात भी कही जा रही है। तो कुल मिलाकर BJP और Congress दोनों की तरफ से गारंटियां जो हैं वो तो लगातार दी जा रही हैं, लेकिन अब गेंद जनता के पाले में है, कौन किसकी गारंटी पर भरोसा जताता है। दरअसल आपको बता दें कि Madhya Pradesh, Chhattisgarh, राजस्थान, तेलंगाना समेत 5 राज्यों में जो हाल ही में चुनाव संपन्न हुए कुछ महीनों पहले, उसमें तेलंगाना को अगर छोड़ दिया जाए तो तब भी गारंटियों की बात वहीं से चल निकली है और वहां से ये जो बात चली है इसमें BJP पर Madhya Pradesh, Chhattisgarh और साथ ही साथ राजस्थान, वहां पर BJP पर भरोसा जताया, यानी कि प्रधानमंत्री की गारंटी की बात जो बार-बार की जाती है, मोदी की गारंटी, उस पर भरोसा जो है वो जताया गया। लेकिन अब लोकसभा चुनाव की बारी है। हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़े हुए हैं, सीधे उन्हीं के पास चलते हैं, उनका स्वागत पहले कर लेते हैं, उनका परिचय करा देते हैं। आनंद जाट Congress प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आनंद जी बहुत स्वागत आपका, और साथ में जुड़ी हैं गुंजन चौकसे BJP प्रवक्ता। गुंजन जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आनंद जाट साहब, मैं आप ही के पास आ रहा हूं। गारंटियों की आज हम बात कर रहे हैं क्योंकि गारंटियां दोनों तरफ से दी जा रही हैं और गारंटियों की जब बात होती है तो विधानसभा का चुनाव भी याद आता है और उसके बाद पूरे हो रहे वादे भी याद आते हैं, लेकिन Congress भी गारंटियां दे रही है। गारंटी वर्सेस गारंटी का खेल चल रहा है, क्या कहेंगे सर?
देखिए, भारत का युवा जो है 45 साल की सबसे लंबी बेरोजगारी से अभिशप्त है और एक ऐसे समय में जब प्रधानमंत्री मोदी जब चुनावी अभियान में थे 2013-14 से, तो उन्होंने कहा था कि 2 करोड़ नौकरियां हर साल हम देंगे, तो इस तरह से 20 करोड़ नौकरियां देते तो ये 45 साल में सबसे बड़ी बेरोजगारी भारत और Madhya Pradesh के युवा के हिस्से में नहीं आती।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये क्या मोदी की गारंटी नहीं थी क्या?
हम्म।
ये युवाओं के बारे में जो Congress पार्टी ने सोचा है युवाओं के बारे में, अच्छा आ, कौन ऐसा है इस देश के अंदर जो नहीं चाहता है कि पेपर लीक से मुक्ति मिले?
हम्म।
Congress केवल जन संवेदनाओं की, जन भावनाओं की बात को अपने मैनिफेस्टो के माध्यम से आगे बढ़ाना चाहती है।
हम्म।
Rahul Gandhi जी जो बात कह रहे हैं वो देश की बात है।
हम्म।
देश का युवा चाहता है कि पेपर लीक ना हो, क्योंकि आप देखिए एक एक भर्ती परीक्षा पाँच पाँच साल छः छः साल तक रहती हैं और उस समय में कई सारे लोग ओवरेज भी हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये मैं समझता हूं कि एक अच्छी पहल है जिसका स्वागत होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
फोन कट गया मेरा, जिसका स्वागत होना चाहिए।
ठीक है, ठीक है, अच्छी पहल है, स्वागत होना चाहिए, आप ये कह रहे हैं।
और दूसरा इस पर जो भारतीय जनता पार्टी है, मोदी की गारंटी पर बड़ी बड़ी बात करती है, ना उज्ज्वल ना उज्ज्वला से उजाला हुआ, ना स्वच्छ भारत से सफाई, काले धन का पता नहीं और रो, रोज बढ़ रही है महंगाई।
हाँ। हम्म। हम्म।
ये भारतीय जनता पार्टी की और मोदी की गारंटी की असलियत है।
उज्ज्वला से आप कह रहे हैं कि उजाला भी नहीं हुआ, सफाई की बात भी आप कह रहे हैं कि कुछ सफाई जो है वो सफा, सफाई भी नजर नहीं आती। इसके अलावा भी आप निशाना साध रहे हैं। गुंजन जी, एक बार फिर से देखिए, पुरानी गारंटियों का क्या हुआ, ये तो Congress सवाल कर ही रही है, साथ ही में कह रही है कि ये गारंटियों से कुछ होने जाने वाला नहीं है, जो मुद्दे हैं, असल मुद्दे हैं, उस पर से ध्यान हटाने की कोशिश है और इसलिए दूसरी बातें की जा रही हैं, चाहे वो अर्थव्यवस्था को तीसरे पायदान पर पहुंचाने वाली बात ही क्यों ना हो।
देखिए पुनीत जी, सर्वप्रथम आपको और दर्श, सभी दर्शकों को महाशिवरात्रि की और महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। पुनीत जी, Congress जो बात कह रही है, मैं पहले तो इनकी बात का खंडन इसलिए करना चाहूंगी, राहुल गांधी जी कौन सी गारंटी की बात कर रहे हैं? राहुल गांधी जी परिवारवाद की गारंटी की बात कर रहे हैं। राहुल गांधी जी हर उस व्यक्ति को गारंटी देना चाहते हैं जो Congress में अपने अपने परिवार को, अपने अपने बेटे को बचाने का काम करना चाहते हैं, सत्ता हासिल करना चाहते हैं, कुर्सी हासिल करना चाहते हैं। ये उन गारंटी की बात कर रहे हैं। अर्थव्यवस्था उदाहरण के तौर पर बताऊंगी, 2014 से पहले भारत की अर्थव्यवस्था कौन से पैमाने पे थी? 11वें नंबर पे थी।
हम्म।
आज 10 वर्षों में भारत की अर्थव्यवस्था 5वें पैमाने पे है। तो ये विकास किसने किया है? ये भारतीय जनता पार्टी ने विकास किया है। मैं अगर Madhya Pradesh की बात कर लूं तो 2003 का Madhya Pradesh और 2023 के Madhya Pradesh का पूरा रूप और प्रारूप में बदलाव हुआ है।
हम्म।
ये किसने किया है? ये भारतीय जनता पार्टी ने किया है। मैं पर कैपिटा इनकम अगर आपको याद दिला दूं तो 2003 में वो मात्र 12,000 रुपए थी। आज पर कैपिटा इनकम Madhya Pradesh में 1,40,000 है। तो ये जो विकास है, जो जीडीपी में ग्रोथ है 16% की, ये जो विकास है, ये ग्रोथ है, ये किसने किया है?
हम्म। हम्म।
ये भारतीय जनता पार्टी ने किया है।
हम्म।
एक युवा जो फर्स्ट टाइम वोटर्स की अगर मैं बात करूं, उसकी उम्र 18 से 19 वर्ष की है। वो क्या देखता है इस उम्र में कि अच्छी सड़कों पर चल रहा है, उसके घर में बिजली आ रही है, पानी आ रहा है, एक डेवलप्ड स्टेट में रहता है।
हम्म।
तो ये डेवलप्ड स्टेट उस युवा को किसने दिया है? ये भारतीय जनता पार्टी ने दिया है।
उस वो युवा सबसे पहले गुंजन जी क्या देखता है?
2003 से पहले का जो Madhya Pradesh था वो लापता Madhya Pradesh था।
गुंजन जी, गुंजन जी, गुंजन जी, जिस जिस फर्स्ट टाइम वोटर की आप बात कर रही हैं, सबसे पहले वो युवा देखता है कि उसकी उम्र हो गई है, अब उसको नौकरी करनी है, उसको रोजगार चाहिए, सबसे पहले वो ये देखता है।
रोजगार की भी बात कर रही हूँ। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने चार वर्गों की बात की है, युवा कल्याण की बात की है, गरीब कल्याण की बात की है, महिला सशक्तिकरण की बात की है, किसान सशक्तिकरण की बात की है। इन चारों वर्गों पर भारतीय जनता पार्टी का काम चल रहा है और यही वजह है कि चाहे स्व सहायता समूह हो, चाहे युवाओं की कौशल ट्रेनिंग हो, चाहे युवाओं को नौकरियों की बात हो, भारतीय जनता पार्टी ने आज युवाओं को सशक्त कर रहा है। वैसा युवा नहीं चाहता Congress की तरह, राहुल गांधी जी की तरह युवा नहीं चाहता आज भारत, जो कोयले से आप बताएं स्टोव में कोयला लगा के चाय बनाता हो, जो आलू से सोना बनाता हो, क्या आप ऐसे युवा की बात करते हैं राहुल गांधी जी?
जाट साहब,
क्या ये ऐसा एम्प्लॉयमेंट चाहते हैं?
जाट साहब,
भारतीय जनता पार्टी एक सशक्त Nation की तरफ बात करता है, एक विकसित राष्ट्र दो
चुप तो कराइए,
आनंद जी
की जो परिकल्पना की है आपने और हम सबने, वो
चुप तो कराइए तब तो बोलूं।
बोलिए।
भारतीय जनता पार्टी पूरी कर रही है। इन तरह झूठी गारंटी, झूठे वादों से जनता अब भ्रमित नहीं होगी।
ठीक है, ठीक है गुंजन जी, ठीक है गुंजन जी, आनंद जी जी के पास चलते हैं ना, उनके पास भी समय देते हैं।
मोदी जी की तरह नाली से गैस बनाने वाला युवा आपको कहीं मिला जिसने गटर की गैस से चाय बनाई हो? देश में जिस प्रकार से भ्रमित करने वाली और भाजपा के प्रवक्ता टीवी पर आकर जिस तरह झूठ बोलते हैं, मैं पूछना चाहता हूं, क्या जो Congress पार्टी और राहुल गांधी जी 30 लाख नौकरियां जो सरकारी पद केंद्र स्तर पर खाली हैं अखिल भारतीय स्तर पर पूरे देश में, उन पर युवाओं की भर्ती केंद्र सरकार 10 साल से कुंडली मारकर बैठी है, क्या वो भर्तियां नहीं होनी चाहिए? अगर हम वो भर्तियां कर रहे हैं तो क्या गलत गलत बात कर रहे हैं? युवाओं के साथ इस तरह का छलावा क्यों? शब्दों की बाजीगरी और शब्दों की जो महीन गोल गोल जलेबियां बनाने से भाजपा के प्रवक्ताओं को कभी फुर्सत नहीं मिलती है। इसी Madhya Pradesh में साढ़े पांच करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दिया जा रहा है और कह रहे हैं कि हमारी प्रति व्यक्ति आय बढ़ गई है। अगर वो गरीब नहीं है तो क्या बोगस राशन कार्ड है Madhya Pradesh में? क्या फालतू में गरीब बनाकर जो है आप उनको राशन दे रहे हैं?
हम्म गुंजन जी इसका जवाब दीजिए, गुंजन जी इसका जवाब दीजिएगा।
Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार की प्रतीक बन गई है।
अगर राशन दे रहे हैं, गरीबों को राशन दे रहे हैं, तो तकलीफ क्या है Congress को?
अगर गरीबी नहीं है, अगर गरीबी नहीं है तो राशन क्यों दे रहे हो? कोई तकलीफ नहीं है।
अगर महिलाओं के खाते में पैसे जाते हैं तो तकलीफ क्या है
आप झूठ बोल रहे हो, आप कह रहे हो कि आप आपके
नहीं नहीं नहीं
Congress को?
यहाँ प्रति व्यक्ति
गुंजन जी, गुंजन
महिलाओं
आय
जी सीधा सवाल,
को अगर स्वावलंबी
बढ़ी है, अगर बढ़ी है
सीधा सवाल। नहीं नहीं
बना रहे हैं तो
तो फिर आप
नहीं, इधर उधर नहीं,
तकलीफ क्या है Congress
आप
इधर उधर नहीं,
को?
साढ़े पांच करोड़ लोगों को, और Madhya Pradesh में 20 साल हो गए हैं भारतीय जनता पार्टी को।
हंगामा कर, नहीं करेंगे, हंगामा नहीं करेंगे, इधर उधर नहीं। आनंद जी एक मिनट, एक मिनट आनंद जी, आनंद जी, आनंद जी आप ही का सवाल आगे बढ़ा रहा हूं। गुंजन जी, ये कहा जा रहा है कि इतने लोगों को राशन दिया जा रहा है राशन कार्ड के जरिए, और फिर गरीबी भी नहीं है ये भी कहा जा रहा है।
जी जी,
ये दोनों बातें सिमिलर कैसे हैं, ये आनंद जी जानना चाह रहे हैं, जनता भी जानना चाह रही
देखिए, अगर किसी को राशन कार्ड के तहत गरीबों को अगर गरीबी रेखा से ऊपर उठाने की कोशिश कर रही है तो इसमें तकलीफ क्या है? भारतीय जनता पार्टी अगर गरीब का कल्याण करना चाहती है तो तकलीफ क्या है?
किसी को तकलीफ नहीं है।
किसान का कल्याण करना चाहती है तो तकलीफ क्या है?
अब 20 सालों में आपने कल्याण क्यों नहीं किया?
अगर ladli behna की जो योजना आई थी, अगर महिलाओं को स्वावलंबी बनाने की कोशिश की है, आज दो करोड़ महिलाओं को स्वावलंबी बनाया है तो भारतीय जनता पार्टी अगर महिलाओं को सशक्त बना रही है तो Congress को
20 सालों में कितने लोगों को गरीबी रेखा से बाहर किया आपने। मध्य प्रदेश में विदिशा लोकसभा में पिछले साठ सालों से भारतीय जनता पार्टी ज़्यादातर बार जीती है और जब नीति आयोग पिछड़े जिलों की सूची
लेकिन लेकिन
तकलीफ क्या है?
जारी करता है
हर
गुंजन जी, लेकिन
तो उसमें विदिशा
वेलफेयर स्कीम से Congress को
गुंजन जी गुंजन जी मैं
विदिशा भी शामिल होता है।
तकलीफ, मैं आपको बताती हूँ पुनीत जी, Congress की तकलीफ यह है कि Congress सारा चुनाव परिवारवाद पे लड़ना चाहती है।
नहीं, लेकिन गुंजन जी जो लाडली बहना की आप बात यहाँ पर कर रही हैं, तो ये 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 देखिए, नारी सम्मान योजना तो Congress भी लेकर आई थी और पहले ऐलान Congress ने किया था, फिर BJP चूंकि सत्ता में थी तो BJP ने उसे शुरू भी कर दिया, shivraj Singh चौहान ने तुरंत उसे शुरू कर दिया।
ज्योतिरादित्य सिंधिया परिवारवादी नहीं है, वसुंधरा राजे सिंधिया, यशोधरा राजे सिंधिया, विजय राजे सिंधिया का पूरा परिवार आज जो है भाजपा में अकोमोडेट है।
बात यह नहीं है, बात तो दोनों दल एक सरीखी करते हुए नजर आते हैं, बात यह नहीं है, बात है गारंटियों के पूरे होने की।
पुनीत जी, गारंटी को बोलना और गारंटी को पूरा करने में फर्क है।
बांसुरी स्वराज को, सुषमा स्वराज की बेटी को टिकट मिल जाए वो परिवारवाद नहीं है।
मैं आपको उदाहरण दूंगी, हिमाचल, हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में इन्होंने लाडली बहना का दिया था, क्या किया?
इनके लिए परिवारवाद केवल ध्यान भटकाने का एक एजेंडा है। सीधे तौर पर यह बताइए कि 20 साल के शासन के बाद अगर साढ़े पांच करोड़ लोग मध्य प्रदेश में गरीब है तो भाजपा के लोगों ने भ्रष्टाचार किया और अपना विकास किया है, आम जनता का विकास नहीं किया है।
एक भी गारंटी इनकी पूरी नहीं हुई, एक भी गारंटी पूरी नहीं करते। इन्हें सिर्फ जनता को भ्रमित करना आता है, लूटना आता है, गांधी परिवार की आगे बढ़ाना आता है, ये परिवारवाद में सवाल उठाते हैं।
ये युवाओं के रोजगार के नाम पर, युवाओं के रोजगार के नाम पर सत्ता में आए, लेकिन उन्हीं युवाओं को ठगने का काम इस भाजपा ने किया।
जवाब दे मुझे, 2023 के चुनाव में जवाब दे। दिग्विजय सिंह जी के पांच रिश्तेदारों को प्रतिनिधि के तौर पर उतारा था, कमलनाथ जी, नकुलनाथ जी छिंदवाड़ा से।
कहाँ है दो करोड़ नौकरियां? हर साल दो करोड़ नौकरियां देने की बात कही थी, कहाँ है वो नौकरियां?
आप बताएं, परिवारवाद में आप सवाल उठाते हैं, मैं आपसे सवाल पूछती हूँ।
नहीं, लेकिन ये स...
दिग्विजय सिंह जी, उनके भाई, उनके बेटे, उनके भतीजे, उनके दामाद, ये परिवारवाद नहीं है?
नागर सिंह, नागर सिंह चौहान की, नागर सिंह चौहान की पत्नी को सांसद का टिकट किसने दिया है?
आप बताएं, कमलनाथ जी, नकुलनाथ जी छिंदवाड़ा से परिवारवाद नहीं है?
ये बस इतना बता दीजिए, केवल ध्यान भटकाना है।
राहुल गांधी जी, सोनिया गांधी जी, प्रियंका गांधी जी, ये परिवारवाद नहीं है?
असली बात ये बताइए, युवाओं को रोजगार कब मिलेगा?
आपने सिर्फ और सिर्फ
ठीक
आप युवाओं के रोजगार को,
Congress ने बेटे बचाओ पे काम किया
ठीक ठीक है,
रोजगार को
है, देश
बहुत शुक्रिया,
परिवारवाद से ढकने
बचाओ को पीछे
बहुत
की कोशिश क्यों कर
धकेला है।
शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ आज
रही हैं?
देश का विजन Congress से कहीं दूर दूर तक।
चर्चा में शामिल होने के लिए। तो गारंटी वर्सेस गारंटी और फिर एक दूसरे पर सवाल कि इन्होंने क्या किया, हमने क्या किया, ये बात नहीं हो रही, इन्होंने क्या किया और उन्होंने क्या किया, इस पर बात आकर ठहर जाती है।
भारतीय जनता पार्टी युवा।
बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का चर्चा में शामिल होने के लिए। बढ़ते हैं आगे, खजुराहो लोकसभा सीट की बात कर लेते हैं, जहां पर BJP ने एक बार फिर से वीडी शर्मा को मैदान में उतारा है। 2019 में पहली बार सांसद बने वीडी शर्मा जीत का दावा कर रहे हैं और खास बात यह कि इस बार Congress यहां से चुनाव नहीं लड़ रही, बल्कि एसपी ने अब तक यहां से उम्मीदवार का ऐलान नहीं किया। हालांकि यह सीट एसपी के खाते में है इंडी गठबंधन के तहत। ऐसे में कैसा होगा खजुराहो का लोकसभा चुनाव और क्या है खजुराहो सीट का सियासी समीकरण, आइए जानते हैं।
मध्य प्रदेश में Khajuraho Lok Sabha seat high profile seat बन गई है। यहाँ से BJP ने वीडी शर्मा पर दोबारा भरोसा जताया। साल 2019 में पहली बार वीडी शर्मा को BJP ने लोकसभा का टिकट दिया और उन्होंने पार्टी को निराश भी नहीं किया। सीट BJP की झोली में गई और वो भी बड़े अंतर के जीत के साथ। इस जीत के बाद वीडी शर्मा का कद बढ़ा और फिलहाल वो BJP के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। वीडी शर्मा फिर से जीत का दावा कर रहे हैं, साथ ही खजुराहो में किए गए कामों की चर्चा भी कर रहे हैं।
में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, टूरिज्म के क्षेत्र में आज पन्ना टाइगर रिजर्व के कारण से खजुराहो और इसका इतना ज्यादा हमें अवसर मिला है कि देश के, दुनिया के आने वाले जो विदेशी टूरिस्ट हैं उनकी पहली पसंद पन्ना बना है, तो खजुराहो पन्ना एक हब बन रहा है। तो इस प्रकार से खजुराहो के क्षेत्र में आज आप देखेंगे कि एविएशन में माननीय प्रधानमंत्री जी ने दो पायलट ट्रेनिंग सेंटर कि बुंदेलखंड का नौजवान भी अब उड़ान भरना चाहता है तो उसे बाहर नहीं जाना होगा।
ये तो हुई BJP के प्रत्याशी की बात। खजुराहो लोकसभा सीट पर BJP का दबदबा रहा है। यहाँ MP की पूर्व सीएम रही उमा भारती ने BJP के लिए राजनीतिक जमीन तैयार की। मसलन उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ अंठानवे तक उमा भारती लगातार सांसद रहीं। उन्नीस सौ निन्यानवे में Congress के सत्यव्रत चतुर्वेदी सांसद बने रहे। 2004 में BJP के रामकृष्ण कुसमारिया सांसद बने। 2009 में BJP के जितेंद्र सिंह बुंदेला जीते। 2014 में BJP के नागेंद्र सिंह सांसद बने और 2019 में वीडी शर्मा ने जीत दर्ज की। खजुराहो लोकसभा में कुल आठ विधानसभा हैं। चंदला, रामनगर, पवई, गुन्नौर, पन्ना, विजय राघवगढ़, मुड़वारा और बहोरीबंद को मिलाकर लोकसभा सीट बनी है। खास बात यह है कि 2023 में हुए विधानसभा चुनाव में आठों सीटों पर BJP ने जीत का डंका बजाया। वहीं लोकसभा में वोटर्स की बात करें तो कुल अठारह लाख इकतीस हजार आठ सौ सैंतीस मतदाता हैं, नौ लाख पैंसठ हजार एक सौ सत्तर हैं, जबकि महिला मतदाता आठ लाख छाछठ हजार छह सौ इकतालीस हैं। खजुराहो के जातिगत समीकरण की बात करें तो वहीं सामान्य वर्ग करीब आठ दशमलव तीन फीसदी है, ओबीसी वोटर्स की संख्या छत्तीस दशमलव चार फीसदी, एस सी एस टी तेईस दशमलव छह प्रतिशत और वहीं अल्पसंख्यक दस दशमलव चार फीसदी है। खजुराहो लोकसभा सीट में ओबीसी और एससी एसटी वोटर्स निर्णायक हैं। ऐसे में इंडी गठबंधन ने एक रणनीति के तहत MP को सीट दी है। यूपी में सटे इस इलाके में गठबंधन को उम्मीद है कि ओबीसी और एससी एसटी वोटर्स बैंक से सेंधमारी हो सकती है। BJP के मजबूत किले में इस बार सेंध लगती है या फिर किला अभेद्य रहता है, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। Bureau report, news 18, Madhya Pradesh.
और यहां वक्त एक छोटे से ब्रेक का हो चला है, जल्द लौटेंगे।